Hello everybody, welcome to Magnet Brains. This is Shweta Thakur, your social science educator. Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां किंडरगार्टन से लेके क्लास 12 तक के सभी वीडियो कोर्सेज प्रोवाइड करवाए जाते हैं, that to be free of cost. We also provide you CBSE and other state board like UP, Bihar, MP, Rajasthan और दिल्ली बोर्ड के fully organized courses with daily practice paper. And हमारे पास E-books और E-Notes की फैसिलिटी भी अवेलेबल है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और आज हम लोग class 10 सोशल साइंस History का जो हमारा चैप्टर है nationalism in India chapter number 2, उसका introduction देखने वाले हैं, राइट right? हमने एक चैप्टर पढ़ा था the rise of nationalism in Europe, जिसमें हमने देखा था क्रिएशन हो रहा था किसका, नेशन स्टेट का, फॉर्मेशन हो रहा था नेशन स्टेट का, और वो फॉर्मेशन किस तरीके से हुआ, क्या किया वहां के लोगों ने, जो लोगों में वो सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंगनेस आई अपनी कंट्री के प्रति। अगर देखिए कोई भी स्टेट तभी फॉर्म होती है जब वहां पर एक लोग फील कर पाते हैं कि वो उस कंट्री को बिलोंग करते हैं। जब कोई भी सेक्शन ऑफ सोसाइटी हो, जब ये फील कर पाता है कि उन सब का जो मोटिव है वो कहीं ना कहीं सेम है। अगर हम बात करें बहुत सारे new symbols, icons, new songs and ideas जो है, इन्हीं से डेवलप होता है वो सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंगनेस किसकी तरफ, अपनी कंट्री की साइड। अगर हम लोग देखें का हमें भी पता नहीं चला कि इंडिया में ब्रिटिशर्स एक ट्रेडर्स के रूप में आए थे। इससे पहले और भी बहुत सारे जो यूरोपियन कंट्रीज आई, लेकिन ब्रिटिशर्स जब 1600 में आए वो एक ट्रेडर के रूप में आए थे। वो एक ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो एक ट्रेडिंग कंपनी थी। सिर्फ और सिर्फ उनका मोटिव क्या था कि इंडिया में उन्हें व्यापार करना है, ट्रेड करना है। कब वो ट्रेडर्स से हमारी ही कंट्री में रूल करने लगे, हम लोगों को भी पता नहीं चला। वो धीरे धीरे वो सीरीज होती गई और इंडिया जो है वो किसके अंडर हो गया, ब्रिटिशर्स के अंडर हो गया। फिर हमारा जो एक स्ट्रगल था, कोई भी हमारा सेक्शन था, चाहे वो रिच सेक्शन था या पुअर सेक्शन था, वुमेन थे, मिडिल क्लास थे, कोई भी सेक्शन था, हर किसी को डोमिनेट किया जा रहा था बाय द ब्रिटिशर्स। तो हमारे लिए बहुत ज़रूरी था कि एक सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंगनेस आ सके, ताकि हम लड़ सके किसके खिलाफ, मैम, ब्रिटिशर्स के खिलाफ। और इसी तरीके से किस तरीके से हमारी वो नेशनल मूवमेंट स्टार्ट हुई, किस तरीके से लोगों में वो नेशनलिज्म का स्पार्क आया और हम लोग बढ़े आज़ादी की साइड, वो सारी जो मूवमेंट्स हुई उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर nationalism in India में, राइट।
तो how did this consciousness emerge in India? किस तरीके से लोगों में वो चेतना आई, किस तरीके से लोग समझ पाए कि नहीं हमें इंडिया के लिए, अपने भारत देश के लिए जो है वो अब बहुत ज़्यादा हो गया है किसका, ब्रिटिशर्स का, और हमें अपनी कंट्री के लिए जो है अब it's high time कि हमें इंडिपेंडेंस की तरफ जाना है। वो शेयर्ड कलेक्टिवनेस की जो फील है, वो बिलोंगिंगनेस की जो फील है अपनी कंट्री के लिए, कौन सी सीरीज हुई जिनके थ्रू हमने ये फील किया। देखिए हम सब one common point of development of nationalism क्या है? One common point of nationalism जो है इंडिया में था वो था कॉलोनीज वाज एक एंटी कॉलोनियल मूवमेंट। हर कोई, हर सेक्शन ऑफ सोसाइटी किसके खिलाफ लड़ रहा था मैम? ब्रिटिशर्स के खिलाफ लड़ रहा था। वो सेंस ऑफ बीइंग ऑप्रेस्ड, हर कोई ये फील किया जा कर सकता था कि किस तरीके से ब्रिटिशर्स जो है हम लोगों को दबाने की कोशिश कर रहे हैं और वो हमारी ही कंट्री में आके हम लोगों को डोमिनेट कर रहे हैं। प्रोवाइडेड अ शेयर्ड बॉन्ड, वो शेयर्ड बॉन्ड कहाँ से मिला है हम हमें? But the nation of freedom for each class and group worried. देखिए हर किसी के लिए फ्रीडम का अलग-अलग मतलब हो सकता है, राइट right? अगर हम बात करें एक पीजेंट जो है, एक किसान जो है उस समय का, उसके लिए क्या होगा कि किसी भी तरीके का टैक्स जो है उनसे ना लिया जाए। सबसे ज़्यादा टैक्स, टैक्स एग्रीकल्चर से वो कलेक्ट करते थे और किसी भी तरीके से उनकी जो प्रॉपर्टीज़ है उनको ज़बरदस्ती कॉन्फिस्केट नहीं किया जाए, ज़बरदस्ती जो है जबरन ना लिया जाए। एक इंडस्ट्रियलिस्ट क्या है, वो क्या चाहेगा, वो अपने प्रोग्रेस के लिए मैम ये चाहेगा कि उनके जो है बहुत ज़्यादा वो ट्रेड कर सके, बहुत ज़्यादा ड्यूटी, ड्यूटी फ्री ट्रेड हो, किसी भी तरीके के टैक्सेस एक्स्ट्रा जो है उनसे ना वसूले जाए। तो हर किसी के लिए जो डेवलपमेंट है उस टाइम पे, जो अगर हम बात करें फ्रीडम का मतलब अलग-अलग था, लेकिन सबको ये रियलाइज हुआ कि नहीं हम सब एक हैं, हम सबका मोटिव एक है कि हम लोगों को, ब्रिटिशर्स को, ये हमारी कंट्री है, हम इंडिया हमारी कंट्री और हमें यहाँ से ब्रिटिशर्स को बाहर करना है। तो इसी के चलते जो है धीरे-धीरे जब नेशनलिज्म का स्पार्क आता गया, बहुत सारे नेशनल लीडर जो है करिश्मेटिक लीडर्स, उनका भी इसमें रोल देखा गया और उसके बाद धीरे-धीरे हम चले आज़ादी की लड़ाई की ओर और इस तरीके से 1947 में इंडिया जो है इंडिपेंडेंट हो गया, राइट। तो वो किस तरीके से शेयर हम लोगों ने फील किया कि इंडिया हमारी कंट्री है, किस तरीके से वो स्पार्क आया हमारे अंदर, उन सभी बातों को हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर में। इसी के साथ ये वीडियो खत्म होता है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप हमारी वीडियोस को देख सकते हैं यूट्यूब पर एंड हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.magnetbrains।
Dot com पर। आप हमें फॉलो कर सकते हैं YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp पर। हमारे पास E-Notes एंड ई बुक्स की फैसिलिटी भी अवेलेबल है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। टॉप कोर्सेज की अगर हम बात करें, CBSE board, Delhi board, Bihar, UP, MP और राजस्थान, इन सभी बोर्ड की क्लासेस हैं हमारे पास। वैदिक मैथ्स की क्लासेस भी हैं, क्रैश कोर्स कराए जाते हैं एंड स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस भी हैं। हम डील करते हैं इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम के साथ। With this end of today's session, I hope you like this video. Don't forget to hit the like, share and subscribe button. See you all next time. Have a nice day.